हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको बताएंगे foot corn क्या होता है, यानी पैरों के तलवों में गांठ हो जाना। चलिए जानते हैं इसके लक्षण, कारण, उपचार सहित पूरी जानकारी। चलिए बात करते हैं विस्तार से। foot corn त्वचा की एक मोटी परत होती है। पैरों के तलवों में ज़्यादा चलने, रगड़ खाने और ज़्यादा दबाव पड़ने की वजह से बेर के समान एक मोटी गांठ बन जाती है। इन गांठों को ही जो है foot corn कहते हैं, जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं। अधिकांश लोग इस समस्या से परेशान रहते हैं। यदि समय से इलाज ना किया जाए तो गांठें जो है बड़ा आकार ले लेती हैं, जिसकी वजह से जो है चलने फिरने में मुश्किल हो जाती है। foot corn पैरों के तलों में होने वाला एक गोल छोटा धब्बा होता है, जो काफ़ी सख्त और जिसकी परत मोटी होती है, जिसकी वजह से जो है इसमें दर्द भी काफ़ी होता है और जो है चलने फिरने में मुश्किल हो जाती है। चलिए यहाँ पर बात करते हैं कारण की, यानी किन कारणों की वजह से यह हो जाती है। कोई वस्तु जैसे लकड़ी, कांटा या कांच के लगने पर, इसके अलावा नंगे पैर चलने पर, ऊंची एड़ी के जूते पहनने पर, और जो है इसके अलावा खेत या गार्डन में नंगे पैर काम करने पर यह हो जाता है। इसके अलावा गलत फिटिंग के जूते पहनने से भी यह हो सकता है। इसके अलावा और अन्य कारण भी हो सकते हैं। चलिए बात करते हैं यहाँ पर सिम्टम्स की। इस तरह की समस्या होने पर जो है क्या सिम्टम्स दिखाई देते हैं। foot corn में बहुत ज़्यादा दर्द होना, बेर के समान गांठ का बनना, और जो है इसके अलावा पैर के तलों में उभार महसूस देना, foot corn का जो है सफ़ेद होना और जो है सही तरीके से नहीं चल पाना, इस तरह के सिम्टम्स हमें दिखाई देते हैं। चलिए बात करते हैं यहाँ पर ट्रीटमेंट की। इसके उपचार के लिए लोग घरेलू उपाय, तरह तरह के एंटीबायोटिक्स, पेन किलर, स्टेरॉइड का सेवन करते हैं, बट यह समस्या जाने का नाम नहीं लेती। हालांकि दवाई से यह कंफर्म नहीं हो पाया है कि यह समस्या जो है ठीक हो जाएगी। कुछ केसेस में इन्फेक्शन ज़्यादा होने पर सर्जरी की सलाह दी जाती है। मेडिसिन से आपको दर्द में कुछ राहत मिल सकती है, परंतु इसका जो एकमात्र इलाज सर्जरी है। माइनर सर्जरी से इसको ठीक किया जा सकता है। चलिए बात करते हैं यहाँ पर बचाव की। foot corn जैसे समस्या के जोखिम को कम करने के लिए जो है आपको क्या करना चाहिए। कंफर्टेबल जूते चप्पलों का इस्तेमाल करें, नंगे पैर ना घूमें और जो है इसके अलावा पैरों को साफ़ सुथरा रखें। कुछ नुकीली चीज़ लगने पर डॉक्टर से ज़रूर परामर्श करें। आशा करता हूँ कि आपको सब कुछ अच्छे समझ में आ गया होगा। इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।